Hello welcome back to my YouTube channel. तो आज हम जानने वाले हैं realme 7 के बारे में, माइक, स्पीकर और हेडफोन। अगर आपके फ़ोन में ये सब चीज़ें वर्क नहीं करती है तो आपको क्या क्या स्टेप फॉलो करनी है, तो देख लीजिए। ये हमारा पावर आईसी से सप्लाई जा रहा है एयर स्पीकर को, और यहाँ पे कुछ कंपोनेंट लगे हुए हैं, ये कुछ कंपोनेंट लगे हुए कैपेसिटर, रजिस्टर्ड, और इसके थ्रू होते हुए वापस ये दोनों पॉइंट में जा रहा है। इधर ये मदरबोर्ड पलटा हुआ है इसलिए वहाँ दिख रहा है, लेकिन ये यहीं पे जा रहा है दोनों पॉइंट पे। अगर आपका सप्लाई यहाँ से यहाँ पे नहीं जा रहा है तो आपको डायरेक्ट बाईपास जंपर मार देना है यहाँ से यहाँ पे, तो आपका एयर स्पीकर का सप्लाई ओके हो जाएंगे। अगर आपकी यहाँ पे और यहाँ पे वैल्यू नहीं आ रही है पावर आईसी से, तो आपको ये पावर आईसी रिवॉल्व करके देख लेना है, या तो फिर आपको नहीं डाल देनी है दूसरी। तो ये रहा एयर स्पीकर का। आ जाते हैं हमारे रिंगर पे। रिंगर के ये दो पॉइंट है, दो दो दोनी चार पिन आई है, रिंगर के नीचे गई हुई है। तो रिंगर का कुछ ऐसा है, ये ringer audio ic है, कॉइल के थ्रू होता है, आपको ये सब चेक कर लेना है। तो और ये वीसीसी वोल्टेज दे रही है हमारी चार्जिंग आईसी ये वाली, तो वीसीसी वोल्टेज ये दे रही है, तो ये आपको चेक कर लेना। अगर आपका ये वोल्टेज नहीं आया रेड वाली लाइन का, तो भी आपकी आईसी वर्क ही नहीं करेंगी। तो ये सब आपको चेक कर लेना है, वोल्टेज नहीं आया तो ये आईसी वर्क नहीं करेंगी। तो ये देख लीजिए कुछ पॉइंट इसके दो पॉइंट है सीपीयू में गए हुए हैं। अगर ये वैल्यू नहीं है, ये आपको अगर आपने आईसी उतारा है, आईसी उतारने के बाद यहाँ पे वैल्यू नहीं आ रही है, तो भी आपका रिंगर वर्क नहीं करेगा आपके आईसी ओके रहने के बाद भी। तो यहाँ पे वैल्यू आनी चाहिए आईसी उतारने के बाद, इसका मतलब है कंफर्म हो जाएंगे आपकी आईसी ख़राब है। बचा है माइक का भी बता ही देता हूँ मैं। ये माइक के दो पॉइंट है हमारे, एक ये है और एक ये है। अगर आपकी माइक की वैल्यू नहीं आती है इस पॉइंट पे, तो आपको वो आईसी पावर आईसी चेंज करनी पड़ेगी। ये कंपोनेंट के थ्रू होते हुए आपका सप्लाई आ रहा है नीचे। तो बस यही था आज का। और अब आ जाते हैं अब हेडफोन की तरफ। हमारे हेडफोन में भी ज़्यादातर पावर आईसी का यूज़ हुआ है। आप देख लीजिए हेडफोन के ये पॉइंट है कुछ। हेडफोन को ज़्यादातर प्रॉब्लम कब आता है, जब आप होम थिएटर वगैरह में कनेक्ट करते हैं तब जब आता है। तो देख लीजिए कुछ इस तरीके का कनेक्शन है हेडफोन के, तो आप ये भी चेक कर सकते हैं। तो अब मिलेंगे हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जब तक कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो चैनल जल्द से जल्द सब्सक्राइब करें। अब चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। OK, bye bye.